नमस्कार साथियों, दुनिया भर में आए दिन कहीं ना कहीं सड़क हादसे होते रहते हैं। इन हादसों में कई लोगों की मौत हो जाती है। इसका कारण समय पर उचित इलाज नहीं मिलना भी होता है। इसलिए सड़क हादसे में घायल हुए लोगों के लिए कुछ राज्यों में एक योजना की शुरू की गई है। इस योजना का नाम फरिश्ते योजना है। यह योजना खासकर उन लोगों के लिए है जो लोग सड़क हादसे का शिकार हो जाते हैं। ऐसे में उन लोगों का नज़दीकी के किसी भी अस्पताल में मुफ्त में उपचार किया जाएगा, चाहे वह सरकारी अस्पताल हो या प्राइवेट। तो चलिए हम लोग इसके बारे में ही बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मिलेगी समान राशि, यानी कि फिलहाल इस योजना को दिल्ली और पंजाब की आम आदमी पार्टी ने शुरू किया है। योजना का उद्देश्य उन घायलों का तत्काल इलाज करवाना है जो सड़क दुर्घटना के शिकार हुए हैं। जानकारी के मुताबिक जो व्यक्ति घायल को अस्पताल तक पहुंचाएगा उसे पंजाब सरकार की तरफ से प्रकाशित पत्र के साथ 2000 की समान राशि दी जाएगी। साथ ही उससे बिना उसकी अनुमति के कोई सवाल जवाब नहीं किया जाएगा। अब बात करते हैं घायलों का इलाज, यानी कि दुर्घटना के 48 घंटे के बाद भी घायलों का इलाज फ्री में किया जाएगा। यह योजना बिना किसी भेदभाव के पंजाब और दिल्ली में रह रहे हर व्यक्ति के लिए समान रूप से लागू की गई है। बता दें कि इस योजना के तहत घायल बिना पैसा खर्च किए पूरा इलाज अस्पताल में करवा सकता है। यह योजना लोगों को आर्थिक रूप से भी मदद करती है। नेक्स्ट टॉपिक पे हम लोग बात करेंगे योजना के लिए पंजीकरण, यानी कि ये जो योजना है इसके लिए पंजीकरण के बारे में हम लोग बात करते हैं, यानी कि Registration के बारे में। पंजाब सरकार ने निजी अस्पतालों से आग्रह कर फरिश्ते योजना के लिए पंजीकरण करने को कहा है। फिलहाल पंजाब में तीन सौ चौरासी अस्पतालों ने फरिश्ते योजना के लिए पंजीकरण कराया है, जिनमें एक सौ छियालीस सार्वजनिक अस्पताल है और दो सौ अड़तीस निजी अस्पताल है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, एम्बुलेंस की व्यवस्था, यानी कि इसके अलावा सरकार एक ऐसी प्रणाली स्थापित कर रही है जिसके तहत सभी एम्बुलेंस को एक साथ जोड़ा जाएगा, जिससे घायल मरीज 15 से 20 मिनट में अस्पताल तक पहुंच सके। ध्यान रहे, यह योजना केवल सड़क दुर्घटनाओं में घायल लोगों पर लागू होती है। इस योजना की मदद से घायलों की समय पर इलाज होगा। तो उम्मीद करते हैं आपको फरिश्ते योजना के बारे में पता चल गया होगा कि आखिर ये फरिश्ते योजना क्या है और इसका बेनिफिट किसको मिलेगा और कैसे मिलेगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching, जय हिंद।